हे गर्ल्स, यहाँ पे जो है फेस्टिव सीज़न आने वाला है, वेडिंग्स बहुत सारी आने वाली हैं और उसके लिए हमें बहुत सारा मेकअप करना पड़ेगा। पर मेकअप से पहले जो हमारे स्कार्स हैं, लाइक हमारी डार्क सर्कल हो गए, यहाँ पे डार्क स्पॉट हो गए, पिंपल्स के मार्क्स हो गए, तो इसको हम कैसे हाइड करें। तो पहले इसका सोल्यूशन मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आपने जो है इसको कैसे हाइड करना है। देखिए यहाँ पे मैं आज आपको कंसीलर करेक्टर की टेक्निक्स बताने वाली हूँ कि कैसे मैंने हाइड किया है या कैसे मैं हाइड करती हूँ। तो आपने एक अच्छा सा गुड क्वालिटी जो है मॉइस्चराइज़र लेना है। यहाँ पे यहाँ पे मैं इमोलेन का यूज़ कर रही हूँ काफ़ी टाइम से और ये काफ़ी सफल है, स्किन को बहुत अच्छा बना देता है। आप देखिए like these are my problematic areas. तो यहाँ पे आपने प्राइमर भी जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी का यूज़ करना है, क्योंकि हमारे पोर्स जो है वो इनलार्ज रहते हैं, जिनको मिनिमाइज़ करने के लिए और उसमें प्रोडक्ट ना जाए उसके लिए आपने जो है एक अच्छी क्वालिटी का प्राइमर यूज़ करना। और देखिए सिर्फ और सिर्फ प्राइमर यूज़ करने से ही स्किन जो है कितनी शाइन करने लगी है। इसका सबसे अच्छा कारण ये होता है जितनी अच्छी क्वालिटी आप यूज़ करेंगे उतने ही अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे। यहाँ पे करेक्टर के लिए मैंने यूज़ किया स्विस ब्यूटी के करेक्टर, जिनका कि शेड आपको स्क्रीन पे मेंशन हो गया है और मेरे जो प्रॉब्लमेटिक एरिया है वो आपको पूरे फेस पे दिख रहे हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे ऑरेंज करेक्टर और इसको भी आपने भर भर के नहीं लगाना है। देखिए मेरे डार्क सर्कल है कितने ज़्यादा है, बट उसके बाद भी क्वांटिटी देखिए कि मैंने कितने हिसाब से बहुत ही कम लगाई है। एरिया पे लगा रही हूँ और इसको ना अपने रिंग फिंगर से बहुत अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, बहुत ही स्मूथ फिंगर से। उसके बाद अगर कुछ एक्स्ट्रा प्रोडक्ट रह गया तो आप अपने जो आपका नॉर्मली ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर है उससे आप कर सकते हैं। और उसके बाद कभी भी गलती ना करें, हमेशा करें ऑरेंज के बाद एक लाइट कंसीलर यूज़ करने की, इंस्टीड ऑफ आपने एक डार्क करेक्टर लेना है जिससे कि आपकी जो है न्यूट्रलाइज कर सके, आपकी जो स्किन है वो न्यूट्रलाइज हो सके, इक्वल दिख सके, ताकि जब अगर आप लाइट वाला यूज़ करें तो वो आपकी जो ऑरेंज कैंसलेशन है उसको अच्छे से कैंसिल कर सके और आपका जो बेस है वो इवनली स्प्रेड दिखे। कहीं पे ऐसा ना हो कि अगर आपने फाउंडेशन लगाना है तो कहीं पे आपको चिट-चिटा दिख रहा है और कहीं पे आपको काला-काला दिख रहा है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और यहाँ पे पिंपल्स की रेडनेस को दूर करने के लिए ग्रीन ऑब्वियस वही बना हुआ है, तो उसको भी मैंने जस्ट फिंगर से टैप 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 करके ही कर रही हूँ, कोई भी यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर ऐसा नहीं कर रही हूँ। और देखिए मार्क्स जो है काफ़ी ज़्यादा हैं, तो इसलिए वो कितने ज़्यादा दिख रहे थे, शो हो रहे थे। तो यहाँ पे जो है मैंने उसके ऊपर भी एक डार्क करेक्टर यूज़ कर दिया था। और उसके बाद यहाँ पे मेरी, क्योंकि मेरी एग्जैक्ट शेड का मुझे कंसीलर नहीं मिला स्विस में, तो मैंने यहाँ पे शेड टू एंड शेड फोर को मिक्स करके अपना एक शेड बना रही हूँ, जो कि मैं हमेशा यही करती हूँ। और फाउंडेशन में भी मोस्ट ऑफ टाइम मैं यही करती हूँ, अगर मुझे लगता है कि मेरा शेड नहीं मिल रहा है तो मैं इन दोनों को इन दोनों को भी जो है वो मैं, ये देखिए दिस इज़ माई शेड. हाँ, आपको अभी थोड़ा सा लग रहा होगा ये थोड़ा सा लाइट है, बट जब ये अच्छे से इसको ब्लेंड करूँगी मैं तो ये देखिए नेक पे देखिए मैच कर रहा है ना, तो जब इसको अच्छे से मैच करूँगी ना मैं तो एग्जैक्टली ये मेरा ही शेड बन के आ जाएगा। तो आपने फिंगर से ही आपने पूरा जो है डैप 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 करके लगाना है। और उसके बाद जब आपने ब्यूटी ब्लेंडर इस्तेमाल करना तो यहाँ पे एक ब्यूटी ब्लेंडर की ट्रिप है, कि आपने ब्यूटी ब्लेंडर को बहुत ज़्यादा वेट नहीं कर लेना, उसको half wet and half dry रखना है, ताकि अगर आपका एक्स्ट्रा प्रोडक्ट भी है तो वो भी अच्छे से हो, आपका जो है उस प्रोडक्ट में निकल जाए। कभी भी ये ना हो कि आपका जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो फेस पे अगर रह गया तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम या बहुत ही ज़्यादा लाइक लेयर्स आपके फेस पे देख सकती हूँ। So this is how my face ready for base. Base के लिए बिल्कुल तैयार फेस है। अब आप चाहें तो इसके ऊपर जितनी मर्ज़ी आप फाउंडेशन की लेयर लगा सकते हैं और अपने जो पूरा मेकअप है उसको बहुत, और ये देखिए ये मीडियम कवरेज दे रहे थे इसलिए डार्क सर्कल जो है, सॉरी डार्क स्पॉट जो है वो हाइड हुए हैं, बट इवन अभी भी हल्के हल्के शो हो रहे हैं। तो अब ये देखिए ये जो डार्क सर्कल है काफ़ी हद तक जो है वो इसने हाइड कर दिया है, but just because of depth तो वो उसकी शेडो शो हो रही है। और उसके बाद हमारी एक सबसे बड़ी गलती रहती है कि जब भी हमने यूज़ कर लिया उसके बाद हम यूज़ करते हैं यहाँ पे अच्छ अच्छी सी क्वालिटी का यहाँ पे हम लूज़ पाउडर यूज़ कर लेते हैं, जो कि हमारी बहुत बड़ी गलती होती है। जब भी हमने आइज़ में यूज़ करना है कभी भी लूज़ पाउडर नहीं यूज़ करना, इन, इन उसके जगह पे इन स्पाइट ऑफ दिस आपने यहाँ पे यूज़ करना होता है एक आई शेडो जो कि आपके आई कलर से मैच कर रहा हो, जो कि same sum of loose powder जैसा हो, तो वो आपने यूज़ करना और उसके बाद ना आपको एक मैटिफाइंग लुक मिलेगा और प्लस आपके डार्क सर्कल वहाँ पे क्रीज लाइन नहीं आएगी। लुक एट दिस, अब ये देखिए, ये देखिए मैटिफाइंग भी लग रहा है और आपका लुक ओवरऑल जो है बहुत अच्छा लगता है। पूरे फेस पे आप यूज़ कर सकते हैं बहुत ही अच्छे से, बट अपनी अंडर आइज और अपर लिड पे कभी भी ये गलती ना करें। तो this is the today's tip, Tiptop Komal tip, और इसको यूज़ करके ना आप अपने मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हैं। एंड आई होप आपको वीडियो अच्छी लगेगी। Bye bye, love you.